यूँ तो अलवर जिले का इतियास बहुत पुराना है अलवर जिले में डड़ी कर किले को आठवी और उनीसी सतावदी में बनाया गया था दोस्तों अलवर जिला वर्ष उनीस सो उननचास के बाद पहली बार जिला बना था अलवर जिले की स्थापना पंदरा मई उनीस सोननचास के हुई थी इसके बाद हमारे मुख्यमंत्री मानिये श्रीयसो गहलोग जी ने 17 मार्स 2023 खेरतल जिला बनने से यहां पर रोजगार की सम्मावनाय बढ़ जाएंगी की राजी में दूसरा सबसे बड़ा जिला अलवर था मुख्यमंत्री जी की ओर से ने जिलों की घोषना से पूर अलवर जिला प्रदेश का सबसे बड़ा जिला था छेत्रफली की द्रश्टी से देखें तो सबसे बड़ा जिला जेसलमेर है नए जिलों और संभावोगों की घोशना के बाद अब राजस्थान में 50 जिले और 10 संभाग होंगे नए जिलों के आधारवू धाचे को पूरा करने के लिए 2000 करोड का बजट दिया गया है अलवर छेत्र में 11 विधान सभा छेत्र, 4,7,7,16 पंचाय समीतियां, 15 उफंड, 22 तेसील, 2121 राजसुग्राओं और 565 ग्राम पंचायते हैं इस कराण ये प्रदेश का दूसरा सबसे बड़ा जिला है खेरतल जिला मुख्याले बना तो यहां से सहरों और तेसोलों की दूरी कितनी होगी खेरतल से बिवाडी 60 किलो मेटर, खेरतल से तिजारा 29 किलो मेटर, खेरतल से टपुकडा 50 किलो मेटर, खेरतल से पोटका सिम 37 किलो मेटर, खेरतल से मुंडावर 14 किलो मेटर, खेरतल से किसिनगडबास 10 किलो मेटर खेरतल जिला बनने पर यहां पर परियाटन के लिए तिजारा जेन मंदिर वे बाबा मोहन राम मंदिर भिवाडी परियाटन के केंदर होंगे दोस्तो हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी हमारे चेनल को सब्सक्राइब लाइक सेर और कमेंट जरूर करें धन्यवाद